नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं India News Sports, मैं हूं ऋतिक कपूर। Kolkata Knight Riders के लिए IPL 2022 का mega auction बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है एक कॉम्पिटिटिव और एक्सपीरियंस squad तैयार करने के लिए। IPL 2022 के mega auction में KKR की आ, को काफ़ी अच्छी प्लानिंग और स्ट्रैटेजीज के साथ उतरना पड़ेगा ताकि वो एक कंप्लीट फुल फ्लेज squad तैयार कर पाए। KKR अभी तक 34 करोड़ इन्वेस्ट कर चुका है चार प्लेयर पर, यानी 34 करोड़ में KKR ने चार प्लेयर्स रिटेन करे हैं। पहला प्लेयर उन्होंने रिटेन किया है Andre Russel, जो कि उन्होंने 12 करोड़ में रिटेन किया है। दूसरा प्लेयर उन्होंने Varun Chakraborty 8 करोड़ में रिटेन किया है। तीसरा प्लेयर है Venkatesh Iyer, उन्होंने उसको भी आठ आठ करोड़ में रिटेन किया है। तो चौथा प्लेयर है Sunil Narine, जिसको KKR ने 6 करोड़ में रिटेन किया है। अब KKR के पास 48 करोड़ का वॉलेट बचता है, जिसमें KKR को एक पूरी squad प्रिपेयर करना है। Shubhman Gill के जाने के बाद KKR को ज़रूरत होगी अच्छे ओपनर्स की, उस और उसमें KKR रख सकती है चार अच्छे और बड़े ऑप्शंस। पहला ऑप्शन आता है Shikhar Dhawan और David Warner का। Shikhar Dhawan और David Warner में अगर KKR इन्वेस्ट करती है तो उनके पास एक दोनों में ही दोनों के रूप में ही कैप्टेंसी मटेरियल और प्रूवन ओपनर्स मिलते हैं। और दूसरा ऑप्शन आता है क्विंटन डिकॉक और क्रिस लिन का। क्रिस लिन और क्विंटन डिकॉक में अगर KKR इन्वेस्ट करती है तो उनके पास ऑप्शन आता है विकेट कीपर और ओपनर का। क्रिस लिन कप्तानी कर चुके हैं बिग बैश लीग में ब्रिस्बेन हीट ब्रिस्बेन हीट की भी। और क्विंटन डिकॉक की बात करें तो क्विंटन डिकॉक काफ़ी फॉर्मेट्स में साउथ अफ्रीका की कप्तानी कर चुके हैं। अब देखना यह है कि जब KKR IPL और mega auction 2022 में उतरेगा तो किन स्ट्रैटेजीज के साथ उतरेगा, क्या, क्या और क्या नए प्लान्स के साथ उतरेगा, ताकि वो अपनी एक बहुत अच्छी और पूरी की फुल फ्लेज्ड और एक्सपीरियंस टीम प्रिपेयर कर पाए। आपको क्या लगता है जो मैंने बताए हैं इन चार ओपनर्स जो कि प्रोबेबल ओपनर्स हो सकते हैं KKR के लिए, उनमें से कौन ठीक रहेगा KKR के लिए, कौन सी जोड़ी ठीक रहेगी, कमेंट सेक्शन में बताएं। और ऐसे ही India News Sports के यूट्यूब चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें।